दोस्तों शुरू करते हैं एक्सरसाइज 6.6 से question number four. In figure, figure दी हुई है आपको, A B C is a triangle in which angle A B C is less than 90। इस ट्रायंगल के अंदर आपका जो एंगल बी है वो 90 से कम है and A D perpendicular to B C और A D B, B C के ऊपर परपेंडिकुलर है। प्रूव दैट, तो आपको प्रूव करना है A C square is equal to A B square plus B C square minus two B C into B D. ये चीज़ आपको प्रूव करनी है। अब ये क्वेश्चन बिल्कुल उसी तरह है जैसे आपने क्वेश्चन थ्री किया है, बस उसके अंदर यहाँ पे प्लस था और यहाँ पे इसमें आपका माइनस है। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। प्रूफ, देखिए इसमें जो दो आपको राइट ट्रायंगल्स दे रखे हैं ना, वहीं से आपको शुरू करना है। सबसे पहले ले लें आप अपने इधर वाले ट्रायंगल को, ए डी बी को। इसमें से आप ए बी स्क्वायर की वैल्यू निकालेंगे। लिखेंगे in right triangle A D B by Pythagoras theorem, क्योंकि ये 90 डिग्री है यहाँ पे तो ये भी 90 डिग्री होगा। तो इसमें जो ए बी स्क्वायर की वैल्यू होगी आपकी हाइपोटेन्यूज की, यानी कि बाकी की दो साइड के सम स्क्वायर के सम के बराबर, ये हो जाएगा आपका A D square plus B D square. इसे नंबर वन रख लें आप। अब इसी तरह से अपने दूसरे वाले ट्रायंगल को लेंगे, ए डी सी को। In right triangle A D C, इसमें भी बाय पाइथागोरस थ्योरम, इसमें आपका हाइपोटेन्यूज ए सी है 90 के सामने, तो ए सी स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी आपकी A D square plus D C square. इसे आप नंबर टू रख लें। अब आपको जो नंबर टू है ना, इसी से आगे प्रोसीड करना है। यहाँ आप ए सी स्क्वायर ही रखें और इस ए डी को भी आप ए डी ही रखें, लेकिन इस डी सी की जगह पे देखिए डी सी को आप किस तरह से लिख सकते हैं। आप डी सी को लिख सकते हैं कि पूरा B C minus B D, B C minus B D लिख सकते हैं ना आप डी सी को, क्योंकि इतना डी सी है ये और पूरा का पूरा ये बी सी है। अगर पूरे बी सी में से ये वाला बी डी माइनस कर दें तो फिर आपकी यही लेंथ तो रह जाएगी। तो डी सी को आप इस तरह से लिखेंगे यहाँ पे ब्रैकेट में B C minus B D और इसका होल स्क्वायर भी है। अगले स्टेप में A C square as it is रहेगा, आपका ए डी भी एज इट इज़ रहेगा, प्लस, और यहाँ दिख रहा होगा आपको A minus B whole square, तो A minus B whole square की इसमें आइडेंटिटी लग जाएगी आपकी, और आइडेंटिटी होती है ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, जहाँ पे आपका ए और बी, बी सी और बी डी है। तो पहले बी सी का स्क्वायर होगा प्लस फिर बी डी का स्क्वायर होगा, फिर क्योंकि माइनस है तो माइनस आएगा, फिर टू आएगा और उसके साथ ये दोनों प्रोडक्ट में आ जाएंगे, two B C into B D. इसके बाद, इसके बाद आप ये देखेंगे, आप नंबर वन पे जाइए, नंबर वन में ना आपको A D square plus B D square, ये दो चीज़ें आपको ए बी स्क्वायर के बराबर है, और यहाँ पे भी आपकी ये दो चीज़ें हैं, ये रहा आपका ए डी और ये रहा आपका बी डी। तो क्या करेंगे कि ए डी स्क्वायर और बी डी स्क्वायर को एक साथ ले लेंगे इस तरह से, इसका पेयर बना लेंगे, और अगले स्टेप में A D square plus B D square की जगह पे आप लिख लेंगे ए बी स्क्वायर, क्योंकि ये ए बी स्क्वायर के बराबर है, तो यहाँ लिख लिया ए बी स्क्वायर। और जो चीज़ें बाकी बच गई उन्हें एज इट इज़ आप कॉपी कर देंगे। यहाँ से बी सी स्क्वायर बच गया और इसके आगे ये minus two into B C into B D बच गया। इसी चीज़ को आप अपने नेक्स्ट स्टेप में कॉपी कर लें, B C square minus two into B C into B D. यही आपका रिजल्ट है। देखिए ऊपर A C square is equal to A B square plus B C square, A C square is equal to A B square plus B C square minus two B C B D minus two B C B D. इस तरह से आपका एक क्वेश्चन हो जाता है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था, आई होप आपको ये समझ में आया होगा ठीक से। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना, और टेंथ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.